यह इंजिन अभी भी हिल रहा है मिस्फायर हो रहा है अभी देखते हैं फॉल्ट कोड क्या आ रहा है अभी दोस्तों कैसे आप लोग उमीद करता हो बढ़ी होंगे दोस्तों मेरे पास एक गाड़ी आई है लिंडाए ग्राइटन ठीक है उसमें एक इशु आ रहा है गाड़ी इंजिन मिस्फायर हो रहा है और गाड़ी चलते जलते बंद पड़ रही है देखते हैं इसमें क्या इसो आता है किया इशु हो सकता है तो मैं इसक्वाइब स्कैनर लगा आपि देखते हैं कि कोड कि आरे पहली बाद यह हमारे एकस टूल है को करेट किया है में आइट है आटमेड़ी चैन में जाते हैं पूरा कम्पिर्ट स्कैन हो गया है देख सकते हैं इसमें तीन कोड दिखा रहे हैं इसी में देखते हैं क्या कोड आ रहे है कि अधिन कोड आ रहे हैं मुझे लगता है पहले दो कोड थे अभी एक तीसरा कोड भी आ रहा है मुझे लगता है कुछ वायर निकाल दिया किसी चीज़ का एक बार वापिस से करके देखते हैं कि वायर तो कोई नहीं निकाला है यह तीन कोड आ रहे हैं सिस्टम टू लीन अट आइडल तो और एक यह तीन कोड आ रहे हैं पी-0134 पी-0132 और पी-2187 यह दोनों तो है अपना क्या कहते हैं ओडू सेंसर के जो अगर ओडू सेंसर यह आपका खराब होता है तो यह कोड आ सकता है यह सिस्टम में कुछ गीश्रू अहीजिस overtime होगा तो भी यह कोड़ा सकते सिस्टम में यह आने इंजिन से है जो P2187 है निकल निकल है लेट नहीं है जमेन डालेंगे ना पानी अगर होगा इसमनल पता चलता है पानी यह थो पानी अलव होता पानी में हो पैट्रोल अलव होता है जाऔ आप आप अगा अग नहीं है कुछ इसमें पेट्रोल में पाने हो गरा कुछ निए पेट्रोल चाहिए अभी हम इसके पुराना ओडिसन से प्लागा के दिखते हैं और अधिस पर क्या इश्वार है यह अभी अपनी लगाया था और इसके बाद निन दें इंजिन में मिस्पायर आ रहा था तो अब पुराना यह ओडिस इंसर लागा के देखते हैं यह रखा हुआ भी लगा के देखते हैं और उसके बाद देखते हैं कि क्या फ्रॉलम आ सकता है रोटे से आने के बाद में डारेक्ली यह चेक कर रहे हैं कोड कुछ खोला नहीं हमने तो डारेक्ली पहले कोड चेक करते हैं कि कुछ कोड आ रहा या नहीं आ रहा है यह दोनों कोड आ है और वो सिस्टम लीन का कोड भी आता है कुछ दूर चलने के बाद में मतलब वो तीनों ही कोड हैं जो इसमें आ रहा है दोस्तों आप सुझे रहे हैं कि यह तो खांडी सेंसर चेंज चेंज करके देख रहे हैं मतलब बात ऑप सही है लेकिन दोस्तों हम लोग कोई डीलर्शिप में नहीं है मतलब डीलर्शिप में क्या होता है जिस व्याएं या या individualist company का brand है उनके पास service manual है हुनके पास सारी us घ्र तो और हम 됩니다r के साथ check कर सकते हैं हम यहां पर check कर सकते हैं लिकिन इतना हनुक्त परेसन स्थे कि हम ने जो चेक किया है वह 100 परसंट करेक्ट नहीं हो सकता क्यों क्यूंकि कि हम को पता है रज्समारी सब्सक्राइब को नहीं हमेरे पास है तो हम कैसे मान सकते हैं कि यह रजिस्सन सही सथकते हैं इससे अच्छा है कि इससे सेंसर आप मनें दूसरा नया डाल के देशकते हैं यह आप डीलशिप सेंक श्लीक हैं सरे अब पास लिग अब चेक सकते हो द Tंसर बाहर निकाल ये और एक वायर अटमें za से एक एक wire connect करके देख सकते हैं कि इतना resistance आ रहा है और continuity आ रही है नहीं आ रही है तो अभी हमने sensor तो हम तो ऐसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमारे बास service manual नहीं है तो उससे अच्छा better होगा तो दूसरी गाड़ी का sensor डाल के देख सकते हैं ठीक है तो अभी हमने वहीं किया है हम क्या रहां कंडिनुरी चेक कर रहा है तो रहो कौन सब है रही है औरेंज है ना यह औरेंज कलर है ना औरेंज कलर है लगावी कि इससे चेक कर रहा था तो यह आ रहा है लगा इसमें बरोवर एक कंडिनुरी ठीक है दूसरा चेक कर दूसरा वायर यह यह ब्राउन वाला है ना यह ब्राउन वाला आपां पर आरा ना जुकर आरा तो इसना बदान महा थे-धै के निटस शरुटमर मत दूसरा अलग अलग जगे मैंन भी यह कीज कर दूसरा दूसरा जोड़ैत रही है आया यह थोड़ा मत कि बड़ोर है ठीक है चोटा देखो लगा कि कुन सा बार हाथ अधर एक लुट वाइट कलर कहा ना यह थीक है लगा आ रहा है और एक जगा पे आ रहा है असी घ्रांड़ यह मतलब अपना ग्रांड भी सई है तो दोस्तों आप हमने इसके पुरी वाइरिंग वारिंग जो चेक कर लिए लो वाइरिंग तो कहीं से ब्रेक नहीं है कुछ नहीं है यहां से कप्लर यहां से चेक कर लिया ओड़ी सेंसर तक सब कुछ ओक्य है अब इसमें दो ही फॉल्ट हो सकता है या तो वाइरिंग सॉरी Catholic Converter खराब होगा अपना Catholic Converter ऐसे तो नहीं दिख रहा है लेकिन हो भी सकता है Catholic Converter में कुछ उश्व हो और दूसरा है ECM डालके भी चेक करना पड़ सकता है लेकिन दोनों ही चीदे महंगी है तब हम इसको गाड़ी को ओएम भेशते हैं क्योंकि थर्ड कॉल लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ECM भी बहुत महंगा है और Catholic Converter भी अगर हम डालेंगे तो भी वह भी बहुत महंगा है तक्रिबन एक लाग रुपे की आसपास इसका नया Catholic Converter आता है क्योंकि हमने Catholic Converter चेक कर लिया था उसमें कुछ ऐसा दीक तो नहीं रहा था लेकिन हो सकता है फिर भी उसमें कुछ इश्यू हो और उपर से काम नहीं कर रहा होगा तो तो यह वाला Catholic Converter रहे है इतर आता है पीछे कि यह वाला Catholic Converter है या तो उसका हो सकता है या तो फिर ECM को हो सकता है दोनों में से एक है गाड़ी OEM को भेजना पड़िया क्योंकि थर्ट कॉल लेना बहुत जरूरी है क्योंकि हमारे इसाफ से तो वायरिंग में कुछ इश्यू नहीं है अब देखते है गाड़ी OEM भेज तो नेख सकते हैं गाड़ी बंद भी पड़ रही है मैं रेस कर रहा हूं गाड़ी इंजिन बंद हो गया है अब यह कोड़ भी चेक करते हैं कि कोड़ क्या रहा है कि अजुन में चलते है कोड़ कोड़ दोनों का कोड़ आ रहा है अभी भी आ रहा है दोस्तों अभी भी कोड़ सेम आ रहा है कि सर्किट हाय ओल्टेस्ट नो एक्टिविटी अब यह प्रॉल्म है इसमें कि गाड़ी पंदरा दिन के बाद में कैटलिक अनवर्टर भी डाल दिया तब भी गाड़ी में सेम इश्यू है वह भी ओईम ने ड़ला है हमने नहीं गाड़ी ओएम भेज गिया था तब भी तो दोस्तो इसका यह गाड़ी एब तक्रीबन दो मेने के बाद हमारे पास आई है इस का हमने हमें icm के लिए बोला था icm करना पड़े तो icm yosux toes Nohartodam परूर tahu का स्री निया गाफ रहनी है तो to use Mei डालना था तो two-een में मिल रहा नहीं था काफी दिनों से खड़ी ओसके बाद में अभी मिला है और दाला है उसके बाध कोडिंग होगा नहीं है ठीक है तो मतलब इसका मतलब है कि हमारा जो डाइगनोसिस था वो सही था हमने जो ओएम भेजा था वो यह मैंने डिलर्शिप में जो भेजा था कि उसके बाद उन्होंने और भी बहुत कुछ किया मैं अब ही बता रहा हूं आपको लेकिन आप पहले देख लो इसी हम चेंज किया है तो दोस्तों जैसा कि हमने डाइनोस किया था इसका फराब था हमें पक्का पता था लेकिन एक थर्ड कॉल लेना जरूरी था क्यूंकि इस बॉलेशिप वालो ने तो पहले तो कहा कि हमको पता था कि इसव नहीं है और एक से एक लगत के करीब आसपास में आता है चाहिए इसी नहीं है कि हम उसको नहाँ डालने के लिए दें तो हम ने कहा गया के यूज्वे एक एक लिक नोट लिया और उनको दिया कि यह चेक करो हो कि यह कलिके नोटर अगर खराब है तो यह तो अच्छा होगा उन्होंने चेक किया डाला गाड़ी ओक्षी हो गई हमारे पास घाड़ी आने के तो यूज में का लिया और दिया उसके बाद प्रॉल्म सौल हो गया गाड़ी अभी आई है हमारे पास अब हम इसको चेक करेंगे गाड़ी इसम तो मैंने आपको दिखा दिया इसम रिप्लेस हो चुका है तो अब इसको चेक करेंगे और फॉल्ट कोड क्या है देखेंगे हम पूरा सिस्टम सेलेक्ट करेंगे पूरा पूरा हेल्थ रिपोर्ट निकालते हैं देखते हैं देख सकते हूं कोई भी कोड़ कोड नहीं है इंजिन में अब क्लियर हो गया है तो दोस्तों अभी आपको समझ में आ गया होगा कि आपके पास अगर यह तीन फॉल्ट अगर आपके पास आते हैं गाड़ी कोई आती है हुंडाइक की एक्सेंट अगरा रहे हैं तो आपको पहले तो आपको पहले चेक करना है फोड़ी सेंसर डालनीके बाद थो आपको वारिंग कर आपको आपने वाइरिंग कैसे चेक करनी है उसके बाद सब्सक्राइब निच्वार्ट निचे से अंदर माटेरेल दिखता है वह दिखना चाहिए जो तो उसका filter होता है अंदर वह दिखना चाहिए यह वह जाम नहीं होना चाहिए एकदम कभी-कभी होता है कि क्लॉक होता है एकदम होता है तो वह बार ऐक बार चेक कर लिया करो उसके बाद फिर a cm बाद सकते हो तो यह तीनो चारों चीजे रिजन हो सकती है है यह फॉल्ट को डाने के ठीक है तो इन में से कुछ भी हो सकता है आपको स्टेप बाइस्टेप कैसे डियागनोस करना है वह आपने इस वीडियो में देख लिया और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए आया हैं तो चैनल को सब्स हुआ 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 है